नमस्कार बच्चों। बच्चों, आपने देखा होगा चुनाव होते हैं। आपने ये भी देखा होगा कि चुनावों में बच्चे भाग नहीं लेते। बच्चे क्यों नहीं भाग लेते? क्योंकि उनकी उम्र जो है वो 18 वर्ष से कम होती है और चुनाव में वोट डालने के लिए उम्र कम से कम या न्यूनतम जो आयु है वो 18 वर्ष जरूर होनी चाहिए। इसी प्रकार आपने देखा होगा कि जो लड़का है उसकी शादी अगर करनी है तो उसकी उम्र कम से कम 21 वर्ष होनी चाहिए और अगर लड़की की शादी हो रही है तो उसकी उम्र भी कम से कम 18 वर्ष होनी चाहिए। तो आप ये देख रहे होंगे वोट डालने की उम्र 18 वर्ष है, लड़की की जो शादी है उसकी उम्र भी 18 वर्ष हो तभी होगी और लड़के की जो शादी है उसकी उम्र जब 21 वर्ष होगी वो तभी होगी। तो आखिर ये क्या है वास्तव में कि ये कानून बना हुआ है कि वोट डालने की जो न्यूनतम आयु है वो 18 वर्ष होगी और लड़के और लड़की की शादी की उम्र शादी के लिए क्रमशः 21 या 18 होना जरूरी है। अब ये जो है ये कानून है। अब बच्चों आपके दिमाग में आ रहा होगा ये कानून क्या है, हम इसको कैसे समझें। तो आज का जो हमारा अध्याय है वो भी इसी से संबंधित है। वो है आपका अध्याय नागरिक शास्त्र का अध्याय नंबर चार और इस अध्याय का नाम है कानूनों की समझ। तो बच्चों इस अध्याय में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि कानून क्या होता है, कैसे वो पास होते हैं और उनको पास कौन करता है, क्या कानून सबके लिए बराबर होते हैं, क्या कई का, कानून ऐसे भी होते हैं जो लोगों को पसंद ना आए और वो अलोकप्रिय या विवादास्पद हो जाएं। तो इस अध्याय में हम इन बातों को लेकर चर्चा करेंगे। तो बच्चों सबसे पहले हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि कानून क्या होते हैं। कानून क्या है? संसद के द्वारा पास किया गया कोई भी प्रस्ताव या संविधान में लिखी हुई कोई भी बात एक प्रकार से कानून है और उसमें जो कुछ भी लिखा हुआ है हमें उसका अक्षरशः पालन करना पड़ता है और संसद के द्वारा जो भी कानून बनाए गए हैं उनको भी हमें मानना पड़ता है।
अब आपके दिमाग में प्रश्न उठ रहा होगा कि क्या कानून सबके लिए बराबर है? आइए इसको एक उदाहरण से समझने का प्रयास करते हैं। एक सरकारी अधिकारी है, उसके बेटे से एक अपराध हो गया, लेकिन उसने अपने राजनीतिक और अपने आर्थिक शक्ति के आधार पर क्या किया, उस अपने बेटे की जो सजा थी वो माफ करवा दी। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि क्या इस तरह सब नागरिकों के लिए हो सकता है कि वो अधिकारी ने, उस सरकारी अधिकारी ने अपने बेटे की सजा माफ करवा दी, तो क्या दूसरे लोग भी ऐसा कर सकते हैं? अगर देखा जाए तो जो कानून है वो वास्तव में सबके लिए एक जैसे ही होते हैं, लेकिन अगर कोई ऐसा कर रहा है जैसा कि उस सरकारी अधिकारी ने किया है, तो एक प्रकार से वो भी दंड का भागी है और इसके लिए उसे भी सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि जो कानून है वो सबको एक दृष्टि से देखता है, एक समान समझता है। कानून के समक्ष सब समान है, उसकी नज़र में ना कोई छोटा ना कोई बड़ा, सामान्य व्यक्ति से लेकर के राष्ट्रपति तक सब लोग बराबर हैं। कानून सबको एक दृष्टि से देखता है और जब किसी बात की सुनवाई हो रही होती है कि उस व्यक्ति ने अपराध किया है या अपराध नहीं किया है, तो उसको कसूरवार या कसूरवार ना ठहराने के लिए एक प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। अदालत लगती है, जांच होती है, गवाहियां होती हैं, वकील बहस करते हैं और फिर इन आधारों पर यह चीज़ स्पष्ट हो जाती है कि फलां व्यक्ति ने या एक व्यक्ति ने अपराध किया है या नहीं किया है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि ये जो कानून है एक प्रकार से सबके लिए बराबर है। अब ये जो हम बात कर रहे हैं, ये हमारे देश का जो कानून है वो इस बात की तरफ इशारा करता है। हमारे देश का जो संविधान है वो सब नागरिकों को बराबर समझता है। लेकिन अगर हम प्राचीन इतिहास में जाएं, प्राचीन इतिहास आपने पढ़ा, छठी क्लास में भी पढ़ा, उसमें अगर हम उसकी तरफ जाएं तो वहां पर अगर हम देखते हैं तो कानून सबके लिए बराबर नहीं था। वहां पर अलग-अलग समुदाय अपने ढंग से अपना कानून चलाए हुए थे। और सबसे बड़ी बात यह है कि अलग-अलग जातियों के लिए अलग-अलग कानून बने थे। अगर कोई निचली जाति का व्यक्ति अपराध करता था तो उसको ज़्यादा सजा मिलती थी, जबकि अगर वही अपराध एक ऊपरी जाति वाला व्यक्ति करता था तो उसे सजा कम मिलती थी। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि प्राचीन काल में जो कानून था सबके लिए बराबर नहीं था। लेकिन धीरे-धीरे औपनिवेशिक काल में ये जो स्थिति थी ये खत्म होने लगी। आपके दिमाग में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि हमने औपनिवेशिक शब्द का इस्तेमाल किया है, ये औपनिवेशिक क्या है? औपनिवेशिक जब अंग्रेजों का भारत पर कब्जा था, 1600 में उनकी कंपनी आई थी व्यापार करने के बहाने से, ईस्ट इंडिया कंपनी, आपको याद आ गया? हाँ, वो व्यापार करने के बहाने आई थी और व्यापार करने के बहाने से उसने भारत के कई हिस्सों को अपने कब्जे में ले लिया था। लेकिन सत्रह सौ सत्तावन से भारत की आज़ादी मिलने तक उसने क्या किया? भारत का शोषण किया। भारत का शोषण किस तरह किया? यहाँ से बहुत सा धन ले जाकर के अपने देश इंग्लैंड में भेज दिया और इस प्रकार भारत का शोषण किया। तो इस काल को हम औपनिवेशिक काल कहते हैं। अब हमने ये कहा कि औपनिवेशिक काल में ये व्यवस्था खत्म हो रही थी कि प्राचीन काल में जो नियम थे अलग-अलग समुदाय के द्वारा जो कानून बनाए गए थे वो अलग-अलग थे, लेकिन अंग्रेजों के समय में ये व्यवस्था खत्म हो रही थी और सब लोगों के लिए एक जैसे कानून बनते जा रहे थे। लेकिन इस बात को लेकर भी लोगों में विवाद है, खासकर जो इतिहासकार हैं, जो इतिहास लिखते हैं, वो इस बात से सहमत नहीं है कि भारत में जो कानून है उनका प्रचलन अंग्रेजों के द्वारा शुरू हुआ। वो दो बातें मानते हैं इस बात को लेकर के। पहली बात क्या है कि अंग्रेजों के द्वारा जो कानून बनाए गए थे वो मनमाने थे, पहली बात तो ये। और दूसरी बात ये कि भारत में जो अंग्रेजों के द्वारा कानून बनाए गए थे उसमें राष्ट्रवादियों की एक बहुत बड़ी भूमिका थी। राष्ट्रवादी कौन? वे लोग जो देश को आजाद कराना चाहते थे। तो इन दो बातों को लेकर के विवाद था कि भारत में जो कानून थे अंग्रेजों के द्वारा लागू नहीं किए गए थे। पहली बात हमने क्या कही थी?
पहली बात हमने कही थी कि अंग्रेजों के द्वारा जो कानून बनाए गए थे वो उनमें मनमानापन होता था, वो अपनी मर्जी करते थे। हम उदाहरण के माध्यम से इसको समझ सकते हैं। 1870 में अंग्रेजों के द्वारा एक एक्ट बना, एक अधिनियम बना, जिसको राजद्रोह एक्ट या राजद्रोह अधिनियम के नाम से जानते हैं। अब उस एक्ट में क्या था? उस एक्ट में था कि कोई भी व्यक्ति अगर अंग्रेजों का विरोध करता था या आलोचना करता था तो उसको तुरंत गिरफ्तार किया जा सकता था, उसके ऊपर बिना मुकदमा चलाए। और इसी प्रकार का एक कानून बाद में भी आया 1919 में, जिसे रॉलेट एक्ट के नाम से जाना जाता है। और उस एक्ट में भी इसी तरह के प्रावधान थे कि अगर कोई व्यक्ति के ऊपर शक होता था तो अंग्रेजी सरकार उसे बिना मुकदमा चलाए जेल में डाल सकती थी गिरफ्तार करके। अब ये जो एक्ट था, इसके जो प्रावधान थे, इसका भारतीयों ने विरोध किया और जगह-जगह पर इसके खिलाफ प्रदर्शन हुए। पंजाब में सबसे ज़्यादा प्रदर्शन हुआ। 10 मार्च 1919 को ये एक्ट लागू किया गया था पूरे भारत में। और 10 अप्रैल 1919 को क्या हुआ कि जब लोग प्रदर्शन कर रहे थे पंजाब के अंदर, तो वहाँ के दो प्रसिद्ध नेता, एक डॉक्टर सत्यपाल और दूसरा सैफुद्दीन किचलू, उनको गिरफ्तार कर लिया गया अंग्रेजों के द्वारा। अब जब उन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया, क्योंकि वो तो अग्रणीय नेता थे, वो तो लोगों के प्यारे नेता थे, जब वो गिरफ्तार कर लिए गए तो वहाँ के लोगों के अंदर गुस्सा पैदा हो गया और उनके अंदर और गुस्सा होने की वजह से उन्होंने अपना प्रदर्शन और गहरा कर दिया। और उसी कड़ी में उन्होंने 13 अप्रैल 1919 के दिन अमृतसर में जलियांवाला बाग के अंदर एक सभा बुलाई और उस सभा में अंग्रेजों के द्वारा जो रॉलेट एक्ट पास किया गया था और जो उनके दो नेताओं को गिरफ्तार किया गया था, उसका विरोध करना शुरू कर दिया। लेकिन अंग्रेजों को जब इस बात का पता चला तो वहाँ का जो एक फौजी अफसर था जनरल डायर, वो अपनी सेना की टुकड़ी के साथ जलियांवाला बाग में पहुँचा। बाग में जाने का एक छोटा सा या संकरा सा रास्ता था। वो सेना की टुकड़ी वहीं से दाखिल होते हुए बाग के अंदर पहुँची और देखा कि वहाँ पर पूरा प्रदर्शन हो रहा है, लोग इकट्ठे हो रहे हैं, जिसमें महिलाएँ भी हैं, पुरुष भी हैं, बच्चे भी हैं। और जब जनरल डायर ने ये प्रदर्शन देखा तो उसने अपने सैनिकों को हुक्म दिया, फायर! और जैसे ही उन्होंने ऑर्डर दिया, आदेश दिया, तो एकाएक बहुत सी गोलियाँ वो जो लोग वहाँ पर प्रदर्शन कर रहे थे उनके सीने में, उनके सिरों में, उनके शरीर के विभिन्न हिस्सों में जाकर के लगी। लोग अपनी जान बचाने के लिए दीवारों पर चढ़ने लगे। वहाँ पर एक कुआँ है, कई लोग तो कुएँ में कूद कर अपनी जान बचाने की कोशिश करने लगे, लेकिन कुएँ में कूद कर भी उनकी जान चली गई। ये आप चित्र में देख रहे हैं ना, यहाँ पर जो दिखाया गया है वो जलियांवाला जो हत्याकांड हुआ था जलियांवाला बाग में, उसी का दृश्य आपके सामने किताब में दिखाया गया है, आप इसको देख सकते हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अंग्रेजों के द्वारा जो कानून बनाए जाते थे वो एक प्रकार से मनमानापन लिए हुए थे, वो अपनी मर्जी के अनुसार सब कुछ करते थे, ना कि न्याय को आधार बनाकर। और दूसरी तरफ हमने कहा था कि अंग्रेजों के समय जो हम बात करते हैं कि जो कानून बनाए गए थे उसमें भी राष्ट्रवादियों की बहुत बड़ी भूमिका थी। कैसे? क्योंकि राष्ट्रवादी जो थे उनमें से कई लोग जो थे वो कानूनी पेशे से जुड़े हुए थे, और जब वो कानूनी पेशे से जुड़े हुए थे तो उनका सम्मान होता था। और जब उनको लगता था कि अंग्रेजों के द्वारा कोई ऐसा कानून बनाया गया है जो गलत है, इसलिए उन्होंने उसका विरोध किया और बाद में अंग्रेजों को उनकी बात को मानना पड़ा और कानून में उनको संशोधन या बदलाव करना पड़ा। और इसी तरह कई और भी ऐसे लोग, भारतीय जो लोग थे वो इस पेशे से जुड़ गए। वकीलों के साथ-साथ अब न्यायाधीश भी जो थे वो भी इस पेशे से जुड़ गए थे और इस प्रकार उनके आने से और उनके प्रयासों से अंग्रेजों के द्वारा जो कानून बनाए जा रहे थे उसमें भारतीयों के द्वारा जो बदलाव करने की बात कही जाती थी उससे बदलाव धीरे-धीरे होने लगे थे। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि राष्ट्रवादियों के द्वारा भी भारत में अंग्रेजों के द्वारा जो कानून बनाए गए थे उनको लागू कराने में भारतीय और भारतीय जो लोग इस पेशे से, कानूनी पेशे से जुड़े थे, उनकी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी।
आपको पता ही है कि हमें उन्नीस में आज़ादी मिली, लेकिन आज़ादी मिलने से पहले ही हमारे देश के जो नेता थे उन्होंने संविधान बनाना शुरू कर दिया था। संविधान अर्थात कानूनों का समूह, यानी देश में शासन कैसे चलाया जाएगा आज़ादी के बाद भारतीयों के द्वारा, तो ये कानून पहले से ही बनने शुरू हो गए थे, अर्थात संविधान बनना शुरू हो गया था। संविधान को स्वीकृति मिलने के बाद यह दस्तावेज एक ऐसी आधारशिला बन गया जिसके आधार पर हमारे प्रतिनिधि देश के लिए कानून बनाने लगे। हर साल हमारे प्रतिनिधि कई नए कानून बनाते हैं और कई पुराने कानूनों में संशोधन करते हैं। कक्षा छः की पुस्तक में आपने 2005 के हिंदू उत्तराधिकार संशोधन कानून के बारे में पढ़ा होगा। इस नए कानून के मुताबिक बेटे, बेटियां और उनकी मां तीनों को परिवार की संपत्ति में बराबर हिस्सा मिल सकता है, लेकिन पहले ऐसे नहीं था। पहले केवल परिवार में जो बेटे होते थे उनको ही संपत्ति में हिस्सा मिलता था। इसी प्रकार प्रदूषण को नियंत्रित करने और रोजगार मुहैया करवाने के लिए भी नए कानून बनाए गए हैं।
तो बच्चों, इस अध्याय का भाग एक यहाँ पर समाप्त होता है और इस अध्याय का जो बाकी बचा हुआ हिस्सा है वो हम भाग दो में करेंगे। और तब तक आप स्वस्थ रहें, खुश रहें।